अब बारा साल खेला हूं बड़े क्लबों में इजवेंगाल में खेला हूं दो साल मौनवान चीन साल हर साल की तरह इम साल भी मौनवान इसपोर्टिंग कलप के जानिब से शान मौनवान एवार्ड 2022 दो अजीम सक्सियत सेद मौनवान नईम अर्जुन एवाडी और मौनवान फरीद एक्स प्लियर मेसी को इस्टेट मिनिस्टर अरुद बिशास और फिराद हकिम के हाथों से नमाजा गया इस दोरान दावत इस्तार का भी एहतमाम किया गया आपको बतादेशा ने मौनवान एवार्ड साल दोहजार नब्बे से मौनवान इस्पोर्टिंग कलब ने शुरू किया जिसकी शान आज भी बरकरार है इस दोरान मले माला रहें, मले बावल सुप्रियो, मपी नदीम उलहक, मौनवान इस्पोर्टिंग कलब के प्रिसिडेंट अमिरुद्दीन बावी, जर्नल सिग्रेटरी, दानिश अकबाल, मौम्मद अक्रम, मौम्मद बिलाल, मौम्मद कबरुद्दीन के इलावा, कौकता के अजीम स दीकी, के एलावा, मौम्मद अके सभी खेलाडी और अन्ने लोग भी मौजूद थे, आईए देखते हैं, पुरी रिपोर्ट। क्वाएक बचरेन मौद देई, मौममद अबार ये शीरोना में छिलो, शेकने जपाउँ छबे, निस्च्वी आजबे, एक्टू समाय लागवे आजबे, कारण अधेर साथे कोतावे भच्चे, स्पांसारे साथे साथे, पहे गेले ही हवबे, सोबूरे में आफले अधेर ने तो सम्प्रोतिक आले आई लिगे जा परफामेंस, अमार तो दिरो विश्चाष, एवार मौमान चाम्पियान हवे जबे, आवस्च्वी, एक्टार कोरे एक्टार हवे, स्टेप बाई स्टेप, आगे आगे आई लिग चाम्पियान है, आपर निश्य आएसेल के मिलते हैं, वीड ने आखेमार मौमान चाम्पियान हवे, आप पॉष्ट the what can weigh, और यह भूछलप मौमाना श्यच्वा करें मिलते हैं की झाले टीम मौमान generate more of middle from Shund' तो खट चिन शद्दिर बाइडी की तादिर जुन्न कुर्चन और तादिर का जुन्रों तरजन माटे की 100% है तलहीं महावाडन चम्पियों आपको ये वार्च जुन्न क्या मैं अफ्टा के लिए कि मैं इतने साल में मापर कलकडा में खेला हूं 12 साल बड़े कलबों में इज मैं फिलिए वरी प्रावड आफ मैसेल्फ और मैं वेरी गड़ेट फुन ओफिशियल्स के मेरे को लोग इतने बड़े आवार्च से में आवार्च ये मेरे बहुत बड़ा बहुत बड़ा मेरे एजास हाई है इस आवार को हासल करने के बाद यावाड मिनता है क्योंकि इतन पोजीशन पर है क्या लगता है कि महमड़नी पोडिंग बहुत पहली मरतबा आई लिग चैंपियन बन सकती है बार अब और इंशाएलला बनने का चांस ज्यादा है क्योंकि महमड़नी पहले है इस स्टार्ट जो अच्छा होता है तो आखिर भी इसके अच्छी होती है पहले गिर गिर गया था कमर में चोट लगी है तो मैं अभी इसका सरजरी है थोड़े दिन बाद लेकिन अपने गाड़ी भेज़े हैं और इस यह आपका वील्चेर भेज़े हैं लोग घर मेरे और वास इनका अदमी आके मेरो यहां पर खास तर फंक्शन अटेंड करने के बस यह है कि महुण पर खेलती थी वह इसे महुबत करते थे आफिशेल और सपोर्टर सब्सक्राइब करिये और टीम को सब्सक्राइब करिए एटीम बहुत और आगे जाने वाली है इंशाथ लिए इन्टिन कोश कोच अज़े प्लेयर सकसेटूल अज़े कोच अज़े प्ल सब्सक्राइब करने के लिए कितनी जादा जिद्व सामने करना अपड़ा है यह गए और गोल करने के बाद ट्रॉफी मिल जा बस यही चाहिए और पीछे क्या हुआ पता ने वह यह जद्व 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 के लिए एक बात ही यह है कि मैडर हम नहीं खाके भूके रहते थे हम लोग मान झा कर फूद हमको खिलाती थी तो आइमीस सार मेरे मिस्टी साव सब्सक्राइब कर भूके रहते थे खच्चे जाम खाके मैदान जाती थे मढदर अपना बेस के ज़िए हमको खिलाए थी तो सब्सक्राइब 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 इसल में आ गए है इसल विचितने की पुरी कोशिश करेंगे वो लोग को मालों में क्या करना कि अपना बच्छा ने खाकर जान दे देगा जान देके वो फिर देगा एक शाने मौमदन शाने मौमदन स्कोर्डिंग जो दिया गया नहीं मुद्दिन साब को मैं इसे बहुत ही इसे मैं बहुत नेक सोच समझता हूं क्योंकि नहीं साब एक ऐसे कोच थे हमारे बंगाल में बंगाल के मैदान में पीके पैनल जी अमल दखता हाँ उसके पहले अतुलो घोस से लेके जिन बड़े कोचों का नाम कोच के नाम लिये जाते हैं जो कई बार हमारे कलकलता लीग जो है वो भी एक आईसल से भी बेतर क बड़े-बड़े क्लब्स को खिदिरपुर को हराना मुश्किल पड़ता था उनके स्टॉपर में खेलते थे दो भाई एक अमिद भद्र और सुमीद भद्र तो हमें सब कुछ उस सवकत से हम मैदान में आते हैं तो यह नहीं मुदिन साब ने नहीं सिर्फ बहुत ट्रॉफ जीते हैं सिर्फ मौमदान स्पोडिंग में निको फुटबॉल के प्रती इमांदा रहे हैं और मौमवडन स्पोडिंग निए इस म्माभाण की कोच रह थे तो फुटबॉल का सेवा किया है उन्होंने इस में क्लब के तरद से जो उनको संमान दिया गया है उसका बहुत कद तो बहुत अच्छी बात है और मैं चाहूँगा कि आने वाले दिनों में इन लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कितना सुपंदर क्लभाउस बनाया है एक मोनमगानी बोलके जाता है कि हम भी चाहेंगे कि आई लीग में जो है कलकत्ता ही का ही क्लाप जिते और गोकुलम कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं आप लोगे साथ तो गोकुलम के साथ मैच होगा उसमें मोहमडन दो एक से जीतेगा आप मिला लीजिएगा और उसमें तीन पॉइंट का जो गैप है वो इक्वल हो जाएगा फिर देखेंगे चैंपियंज का मैच का क्या होता है मोहर पकार और इस पंगाल के साथ मोहमडन को भी अब काफी ज्यादा एक्टि देखा जा रहा है पिछले पांस सालों में पुरा सा कहीं ना कहीं सुष्टी आई थी देखिए सुल्टन मही ने बहुत कोशिश किया हमको मालू से रशेया और युक्रेन की युद के वज़े से चल्सी देखिए बिगने की हालत में आगे है किसी ने सोचा था क्या कभी चल्सी क्लब का ऐसा हो सकता है तो ऐसे दौर से गुजरते हैं लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि इस से उभर के आगे जाने की जो इच्छा है यही ए जैसे गोवा के डेंपो स्पोर्डिंग लब बुलिये या चर्चिल ब्रादर सुखैर बंद कर दिया लेकिन जैसे वहां का सलगाव कर रहे है वैसी कलकत्ता का अगर यह तीन सपोर्ट बेस क्लब अगर नहीं कहले तो आईसल में मत ग्राउंड में भीड जो है वो कम होता ज बड़े लोग कोशिश में जुड़े हुए हैं सारे लोग मेनत तो करी रहे हैं बॉविदा है अरुदा है दिदी खुद जो है वो पी इसके बारे में पुरा नजर रखती है आपने देगे इसमेंगाल को कैसे एल्प किया उन्होंने तो उनका नजर सबके वार बड़े इसमे में अंतर सबस और सबड़िवसे हैं बड़े, माल मतिना जर्थी किया है गताना तो जोषी जो चलते रहें और आगे जाके कामयाभी जो है वो बहुत जरूर मिलेगी और आप जैसे देख रहे हैं कि क्लब की अगर आप चालो तरफ देखे क्लब का जिम देखे क्लब का अगर आप क्लबाउस देखे प्लेयर्स चेंजिंग रूम देखे तो आपको पता चलेगा कि यह स्प पर में हम लोग थोड़ा सा कम से कम साथ दिये हैं इस बात का हमें खुशी है और आने वाले दिन Modern Sporting Club कोशिस ये करेगी कि हमारे जदने भी प्लेयर जो साविक Modern Sporting में खेले हैं उनके लिए हम लोग अफिशियल लोग कुछ कर सके आने वाले कल में हम लोगों का लाए अमल यह है कि अब हमारी टीम एक बहुत important tournament में आई लीग में second position में है हम लोगों के कोशिस यह है इस माहर रमजान के महीने के मुबारक महीने में अल्ला पाक से दुआ है कि मौमडन स्पोर्टिंग क्लब इस बार आई लीग चेंपियन हो और आने वाले दिन में मौमडन स्पोर्टिंग क्लब आई एसल खेले करते हैं लेकिन लास्त तीन साथ से कॉमिट का वजय से नहीं हो पाया था तो इस बार दुबारक किये हम लोग और शाहने मुहमदान एक रिवायत है जो 1990 से शुरू हुआ था तो वो इसको कंटीनिव किये हम लोग लेकिन हमेशा एक बंदे को दिया था इस बार हम लोग ने द जब से हम लोगों का इस्तर पार्टी होता है तो एक भोड़ शाने मौमठीन के नाम से नामाजा जाता है जो हमारे एकस प्लेयर होते हैं इस बार हम लोगोंने नईम साब और हमारे वह फरीज अप को हम लोगोंने यह किये हैं फोर चाहने मौमठीन का तुफा दिया गया है तो इसी तरह हमेशा से घर साल रम्दान के महने पे जिस दिन हम लोग अफतार पार्टी होता मौमअडन स्पोर्टिंग कलब का उस दिन हम लोग शाने मौमाडन के नाम से एक टौफिय हम लोग देते हें हैं यह तो करी 200 साल से हम लोग देते आ रहे हैं हैं यह काफी दिनों से यह चलते आ रहा है जब लोग यह कमेटी आई हैं जबद सी सुल्तान भाई के नेत में जब से सुल्तान भाई हम लोग आए हैं उस जमाने से अप तिक हम लोग謝謝 कैयों की उड़्या घाल अरही है तो अगर ये है जैसा नाइम सहीड नाइम साथ सिर्फ बंगालıld में पूरे हिंदुस्तां की ये शान है। तो इसलिए ये मौमरडन के नाम से ये ट्राफी है दिया जाता है। तो अगर ऑागार, हिंदुस्तां की आइक और ये ये रोकोमेगा है। हिंदुस्तान के एक शान है नाइम भाई इसमें कोई बात नहीं है ब्राइंड अब्रेसेंटर होने का माने यह होता है कि आप क्यों पैसा उसको देके बनाएंगे इसलिए बनाया जाता है कि उससे हम लोगों का जो प्रॉडक्ट बेस पाएं तो इस तरह से स्पॉंसर बहुत रुपी हो जाएगा जो हम लोगों का कंट्रिविशन हमारी जितने भी एक्जिक्विटी मेंबर है उनका जो कंट्रिविशन है वो सारा काम में आ जाए खुसी का मौका है और मवारक महना है और सबसे बड़ी खुसी के बात है कि आज मोडरें स्पूडिंग कलब जो मुकाम पर है आई लीक पर अभी सेकेंड है च्छै मैच बाकी है मुकाबला चल रहा है जोरदार मुकाबला है इंसालला रमजान के बरकत से और तमाम सदायों के दौवा से हम लोग लीक चेंपियों होंगे इंसालला यह कोशिश जारी है और हमारा कलब का इंफरस्ट्रक्चर जो ह है आप लोग देख रहे हैं पहले कैसा था इससीलिए हम लोगों को गशение करी का भीरांच काम high तो सब्सक्राइब हो सबसे बड़ा एक चीज है उन्होंने कहा है कि मौड़न स्पोर्डिंग का दो जर्सी हमको चाहिए जो जर्सी पहन कर हम रेगुलर दो भाई प्रैक्टिस करेंगे और मौड़न 20 साल का जो नौजवान है जो मौड़न को पूरी हिंदुस्तान में भूल चुका है अगर इर्फान पैड़ान मौड़न के जर्सी पहन के क्रिकिट प्रैक्टिस करता है जो क्रिकिट देखते हैं मौड़न के सैदाई फैन और मौड़न के फैन तो एक अच्छा मैलेज मिलेगा क्लब को भी और हमारा यह हम अच्छी तरह हमको उमीद है यह अच्छा मिलेगा पूरे हिंदुस्तान का क्यूंकि पच्छी सालों में लोग मौड़न को आइस्ता सब भोल रहे थे लेकिन अब वह दीन आ रहा है वह पुराना दीन जो अपना मैदान में मैच होगा और 15-16,000 सदाई मैदाने मौझूद रहेंगे वही घोर सवार का दौड़ और वही पुलीस का दौड़ और वही कीचर से लिपते हुए नौजवान घर को लोटेंगे जो जिस तरह हम लोग बच्छपन में करते थे तो यह बड़ी खुसी की बात है आइंदा जी फोटसल में रिजर्ट की आइंदा साल हम लोग जो दौर्ट करेंगे ऑप टल चलब कीसा ऊचाफ ल्जाल oikeगे इस वह बहुत क्वुश्य की बात है बहुत हम लोग के फ्लेयरों के में लिए हुसल अफ्जाई की बात है कि मॉनस पॉर्डिंग अपने प्लेयरों को वह देरे हैं जो प्लेयरों ने दोर में दिया है और नहीम साहब और फरीज सहाब किसी नाम के महताज नहीं है किसी नाम के तालूक नहीं है इंदव चान में इन से बड़ा नग्ला ने वड़ा प्लियर पैदा हुआ. मुझन सपॉरी ने उनको याद किया है और उन्हें उस संहिं CHARा है बहुत कुछे के बात है." इसके साथ देखा जा रहा है कि मौनसपोडिंग को ओफिशियल, सेक्रेटी दानिश भाई और कमर साहब, बिलाल भाई, बहुत सारे जो फ्लेर है, जबसे बंकर रेल इस क्लब को जुड़ी है, टीम इंशालला अच्छी करते जा रही है, और उमीद करता हूं कि आने वाला दि प्लेर को सही वक्त पैसा मिले, प्लेयरों को हर चीज के फैसलिटी दी जाए, तो प्लेयर को क्या चाहिए, प्लेयर जो बोनसपोडिंग मौन जहां भी खेलती है, वो उसका वो इंकम होता है, वो खेलेगी महनदारी से खेलेगी, उसे उसका महनताना मिलेगा, तो अंजाम ही देगी, तो अल्ला करम से वाई सही हो रहा है, बोनसपोडिंग कलब, आने वाला दिन में अफिलाल बहुत अच्छी करी है, और अच्छा करती रहेगी, मौमन एक इतिहासी कलब है पूरे हिंदूस्तान में, इसमें को शक नहीं है कि उनकी जो टीम है, बहुत दूर तक इ हुई है, और सबसे खुची की बात यहा है, कि एक कलब के जो पुराने ओदेदार थें, जिन्होंने कलब में अपना डेडिकेशन दिया है, ऐसे लोगों को याद किया गिया, उनको सम्मानित किया गिया, उन्हें इजद दी गई, यही हमारा दीन भी कहता है, यही हमारा इस अब इस लाम भी कहता है, कि हम अपने पुर्खों को नहीं बूलें, अपने इतिहास को नहीं बूलें, अपने वकार को नहीं बूलें, तो यह प्रोगाम बहुत अच्छा हुआ, और इसमें लोगों को बुला कर जिस तरह से इजद दी गई, इसके लिए मैं बहुत शुक्र सोय गुजार करें पूरे मोहमधand टीम का में क्या रहा है इस पर आपको जानते के 97 पर दिल परکते हैं अधा कि आपका कप आया था यह cowsे भी पर विनर मुने का नरुनिवाथ था कि अगर मौका मिलेगा मुझे और तक्दिर में लिखी रहागी तो इंशाला जरूर मौबन को लेकि भी महाना बनाओंगे